अगर आप YouTube पे सर्च करोगे किसी भी मोबाइल का पैटरन लॉग कैसे तोड़े तो हमारी ये वाली वीडियो आपके सामने आएगी जिस पर एक करोड़ सतर लाग व्यूज है और अगर आप यू सर्च करते हो किसी भी मोबाइल का लॉग कैसे तोड़े तो हमारी ये वाली व यह जो वीडियो है आप देख सकते हैं यह 3-3 साल पुराने वीडियो है अब इनके तरीके पुराने हो चुके हैं लोग तोड़ने के अब मैं आपको बताता हूँ नया तरीका मोबाइल का लोग तोड़ने का बहुत ही आसानी से मोबाइल लोग तोड़ता है कुछ भी इसे ले सकते हो जितने दुकंदार लेते हैं उतने आप भी ले सकते हो और उनका मोबाइल का लॉक 100% खुल जाएगा इस वीडियो में आपको दो ट्रिक्स बताऊंगा और पहली ट्रिक और दूसरी ट्रिक एक दूसरे से लिंक है यानि कि अगर आपने फर्स्ट ट्रिक देख ही वीडियो आपको पसंद आईए और हम आपके लीदियो लाते रहेंगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिये और अगर आपको कोई भी दिक्कत हो रही है लोगखलने में या कुछ भी दिख्कत है इस वीडियो की पर इस्तमाल करता है दोस्तों आपको गूगल पे जाके लिखना है फोन अलॉक सॉप्टवेर अब आपके सामने काफिस सारी वेब साइड आ जाएगी जो आपका फोन अनलॉक कर देती है सॉफ्टवेर की मदस से अब होता क्या है मैं आपको फटा-फट बता देता हूं मान आलो आपने ये सॉफ्टवेर डाउनलोड कर लिया अब आपको क्या करना होता है आपको अपना फोन अटेच करना होता है डाटा केबल से अपने फोन पे लगाना होता है डाटा केबल और दूसरा हिस्सा लगाना होता है अपने कंप्यूटर या लैप्टॉप पे फिर दोस बात करते हैं दूसरे तरीके की इस तरीके में आपको किसी भी तरह का कोई पैसा देने की कोई ज़रुवत नहीं थी तो अब बात करते हैं कि कैसे दूसरा तरीका काम करता है दोस्तो आपको Google पर जाके लिखना है Samsung boot menu मेरे पास Samsung का mobile है इसलिए मैं Samsung लिख रहा हूँ आपके पास Vivo, Oppo, MI जिस भी company का mobile है उसका नाम पहले डाल के boot menu लिख देना है अब आपको अपने phone पे boot menu open करना है वो कैसे होगा वो मैं आपको बता देता हूँ आप जो भी अपने mobile के detail डालोगे तो Google आपको बता देखा कि आप अपने mobile को कैसे boot menu में डाल सकते है वैसे नॉर्मल ही होता तो आपके जो भी आपके mobile के buttons होते है volume up और volume down उन दोनों को एक साथ दबाना होता है और जो आपके mobile में तीसरा button होता है power button जिससे आप अपनी screen black कर देते हो और screen open करते हो उसको यानि तीनों बटन को अगर आप एक साथ दबाते हो तो आपका phone चल जाता है boot menu में तो अगर आपके साथ ऐसा नहीं हो रहा तो आप Google पे जाके लिख दो अपने mobile का नाम और boot menu लिख दो तो Google आपको बता देगा कि आपको कैसे अपने mobile को boot menu में डालना है अब दोस्तो आपने अपने mobile को boot menu में डाल लिया फिर आपके सामने कुछ इस तरह का interface आएगा अब आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ आपके जो दोनों बटन थे volume up और volume down उनकी मदद से आपको उपर नीचे करना है अब आपको एक option मिलेगा यहाँ पर factory reset wipe data factory reset आपको दोस्तो इस button पर आके अपना power वाला button दबा देना है आप जैसे ही दबा दोगे तो आपके phone का log तूर जाएगा जी हाँ दोस्तो इस trick की मदद से आपके phone का log तूर जाएगा बड़ी ही आसानी से इसमें आपके mobile का सारा data उड़ जाएगा आपके phone में जो भी होगा अंदर photos, videos वो सब खाली हो जाएगी और phone पूरा खाली हो जाएगा और एकदम नए जैसा हो जाएगा तो अगर दोस्तो इस video पसंद रही तो इस video को like कर देना इस channel को कर देना subscribe इसी तरह का amazing content देखने के लिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए goodbye